नमस्कार दोस्तों, current affairs revision for prelim 2020 में आपका स्वागत है। सोसाइटी के रिवीजन का ये हमारा आठवां लेक्चर है। इस वीडियो में हम जनवरी महीने के सोसाइटी से संबंधित करंट अफेयर्स को रिवाइज करेंगे। डिस्कशन का first important article Central Adoption Resource Authority के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? हाल ही में सेंट्रल एडॉप्शन रिसोर्स अथॉरिटी ने अपना पांचवा एनुअल डे सेलिब्रेट किया। ये देखो एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, Ministry of Women and Child Development के अंतर्गत आती है। इन कंट्री एडॉप्शन हो मतलब हमारे देश में बच्चों का एडॉप्शन हो या फिर इंटर कंट्री एडॉप्शन हो, मतलब दूसरे देश से हमारे देश में बच्चों को अडोप्ट किया गया है या फिर हमारे देश से दूसरे देश में बच्चों को अडोप्ट किया गया है, इन सभी एडॉप्शंस के लिए कारा जो है यानी सेंट्रल एडॉप्शन रिसोर्स अथॉरिटी एक नोडल बॉडी है। इसको क्रिएट किया गया था हेग कन्वेंशन के अकॉर्डिंग। हेग कन्वेंशन क्या है? हेग कन्वेंशन देखो एक मल्टीलेटरल ट्रीटी है जो फॉर्म में आई थी 1983 में। देखो मान लीजिए कोई इंडिया में बच्चा रहता है बट किसी ने उस बच्चे का अपहरण कर लिया और उस बच्चे को ले गया दूसरे देश में, तो ऐसे केसेस से डील करने के लिए ये कन्वेंशन है हेग कन्वेंशन। 16 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए है ये कन्वेंशन। और इंडिया ने हेग कन्वेंशन को कब रेटिफाई किया था? 2003 में। शुरू में सिर्फ अबडक्शन से संबंधित केसेस के लिए गाइडलाइंस जारी की गई थी इस कन्वेंशन के द्वारा, लेकिन बाद में 10 साल बाद उन्नीस सौ तिरानवे में इंटर कंट्री एडॉप्शन केसेस के लिए भी गाइडलाइंस जारी की गई थी इस कन्वेंशन के अंतर्गत। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया सेंट्रल एडॉप्शन रिसोर्स अथॉरिटी के बारे में। चलते हैं आगे।
Next article global social mobility index से संबंधित है। क्या कंटेस्ट है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने सोशल मोबिलिटी इंडेक्स का पहला एडिशन लॉन्च किया, मतलब पहला ही साल है इस इंडेक्स का। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा ये इंडेक्स रिलीज किया गया है। सोशल मोबिलिटी का मतलब क्या है? देखो World Economic Forum social mobility का मतलब ये बताता है, ये एक प्रकार से क्षमता यानी एबिलिटी है किसी बच्चे की कि वो अपने माँ-बाप के अपेक्षाकृत बेटर लाइफ का प्रोविजन कर सके। समझ गए? मान लीजिए ए और बी माँ-बाप हैं और सी बच्चा है। अगर सी की जो लाइफ है वो ज़्यादा अच्छी है अपने माँ-बाप से, तो मतलब सोशली मोबाइल कर चुका है बच्चा। और देखो जब हम बेटर लाइफ की बात करते हैं तो सिर्फ हम इनकम की बात नहीं करते, बहुत सारे एस्पेक्ट्स की बात करते हैं। जैसे 10 इंडिकेटर्स के आधार पर, 10 पिलर्स के आधार पर 5 डायमेंशंस में 42 देशों को रैंकिंग दी गई है इस इंडेक्स में। 5 डायमेंशंस कौन-कौन सी है? हेल्थ, एजुकेशन, टेक्नोलॉजी, वर्क और सबसे लास्ट में प्रोटेक्शन एंड इंस्टीट्यूशंस। तो ये 5 डायमेंशंस और 10 पिलर्स, इनके आधार पर 82 कंट्रीज को रैंकिंग दी गई है इस इंडेक्स में। समझ गए? तो मतलब बात सिर्फ इनकम की नहीं है, लाइफ से जुड़े दूसरे एस्पेक्ट्स की भी हैं। टॉप स्थान मिला है डेनमार्क को, उसके बाद नॉर्वे। इंडिया की रैंकिंग कितनी है? 76।
आगे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बारे में इंफॉर्मेशन है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम को हम काफी बार डिस्कस कर चुके हैं। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, पब्लिक प्राइवेट कोऑपरेशन होता है इस ऑर्गेनाइजेशन में। 1971 में इस्टेब्लिश किया गया था। नॉट फॉर प्रॉफिट फाउंडेशन है, हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है, इंडिपेंडेंट इम्पार्शियल ऑर्गेनाइजेशन है और किसी प्रकार के स्पेशल इंटरेस्ट से जुड़ी हुई नहीं है। इनडायरेक्टली क्वेश्चन यूपीएससी के द्वारा पूछा जाता है, क्या वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम यूएन का पार्ट है या फिर वर्ल्ड बैंक का पार्ट है? नहीं, ये independent not for profit foundation है। हर साल जनवरी के लास्ट में डेवोस में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का समिट ऑर्गेनाइज होता है, जो कि अभी चल रहा है। दूसरी रिपोर्ट्स कौन सी रिलीज की जाती हैं? Global risk report, global gender gap report, the global competitiveness report, the travel and tourism competitiveness report और सबसे लास्ट में फाइनेंशियल डेवलपमेंट रिपोर्ट। चूंकि देखो ये इंडेक्स पहली बार रिलीज किया गया है और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ऑर्गेनाइजेशन भी बड़ी है, तो ये जो इंडेक्स है इंपॉर्टेंट है, यूपीएससी के द्वारा पूछा जा सकता है। Important article annual status of education report के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? हाल ही में एनजीओ प्रथम के द्वारा annual status of education report 2019 release की गई। ये रिपोर्ट हर साल रिलीज की जाती है एनजीओ प्रथम के द्वारा 2005 के बाद से ही, और इस रिपोर्ट को रिलीज करने के लिए हमारे भारत के सभी रूरल डिस्ट्रिक्ट्स में सर्वे कंडक्ट किया जाता है। स्कूल बेस्ड सर्वे के बजाय इस रिपोर्ट को तैयार करने के लिए सर्वेयर्स के द्वारा हाउस होल्ड बेस्ड सर्वे कंडक्ट किया जाता है। देखो, स्कूल बेस्ड सर्वे में तो आप स्कूल में जाते हैं और बच्चों से मिलते हैं, हाउस होल्ड बेस्ड सर्वे में आप घरों में जाते हैं स्कूल्स के बजाय। 2019 की ये इस रिपोर्ट को रिलीज करने के लिए सर्वेयर्स सैंतीस हजार बच्चों से मिले 24 स्टेट्स के 26 रूरल डिस्ट्रिक्ट्स में, और जिनकी एज 4 साल से 8 साल के बीच में थी। काफी सारे क्वेश्चन पूछे गए बच्चों से उनकी समझने की शक्ति को टेस्ट करने के लिए, और उनसे यह भी पूछा गया क्या कलर और साइज के हिसाब से आप इमेजेस को सॉर्ट आउट कर सकते हो, किसी पैटर्न को रिकॉग्नाइज कर सकते हो। एनिमल पजल दिया गया 4 पीसीस का, जैसे एक एनिमल को 4 टुकड़ों में बांट दिया और उन्हें बोला गया कि आप टुकड़ों को अरेंज करके एनिमल की इमेज लाइए। तो इस प्रकार के काफी क्वेश्चंस बच्चों को दिए गए उनकी लिटरेसी चेक करने के लिए और नमरेसी टेस्ट करने के लिए। इसके अलावा देखो काफी सारे ऐसे फेसेस बच्चों को दिखाए गए ये पता लगाने के लिए कि बच्चे इमोशंस को आइडेंटिफाई कर पाते हैं या फिर नहीं कर पाते हैं, जैसे हैप्पीनेस, सैडनेस, एंगर, फियर, और उसके आधार पर यह रिपोर्ट रिलीज की गई है एनजीओ प्रथम के द्वारा। तो क्या-क्या पता लगता है 2019 की इस रिपोर्ट में? मुख्य फाइंडिंग्स को अगर हम डिस्कस करें, देखो गवर्नमेंट स्कूल्स में गर्ल्स का जो इनरोलमेंट है बॉयज के अपेक्षाकृत ज्यादा है, जबकि प्राइवेट स्कूल्स में बॉयज़ का जो इनरोलमेंट है वो गर्ल्स के अपेक्षाकृत ज़्यादा है। जैसे नीचे देखो आंकड़ा दिया हुआ है, प्राइवेट स्कूल्स में छः साल से आठ साल की उनतालीस परसेंट गर्ल्स इनरोल्ड हैं, जबकि प्राइवेट स्कूल्स में छः से आठ साल की उम्र के 48 परसेंट बॉयज़ जो हैं वो इनरोल्ड हैं। इसके अलावा देखो 26 रूरल डिस्ट्रिक्ट्स में जब ये सर्वे कंडक्ट किया गया तो ये बात सामने आई, क्लास वन के 16 परसेंट बच्चे टेक्स्ट को पढ़ पाए, जबकि 40 परसेंट बच्चे ऐसे थे जो लेटर्स को रिकॉग्नाइज भी नहीं कर पाए। इसके अलावा प्राइवेट स्कूल्स में क्लास वन के 41.5 परसेंट बच्चे ऐसे थे जो वर्ड्स को रीड कर पाए। दूसरे तरफ गवर्नमेंट स्कूल्स में क्लास वन के सिर्फ 19 परसेंट बच्चे ऐसे थे जो वर्ड्स को रीड कर पाए। सिमिलरली गवर्नमेंट स्कूल्स में 28 परसेंट बच्चे ऐसे थे जो सिंपल एडिशन कर पाए, जबकि प्राइवेट स्कूल्स में 47 परसेंट बच्चे ऐसे थे जो सिंपल एडिशन कर पाए। रिपोर्ट में यह भी पता लगा गवर्नमेंट स्कूल्स में क्लास वन में 25 परसेंट बच्चे ऐसे हैं जिनकी उम्र चार या फिर पाँच साल है, जबकि देखो क्लास वन में बच्चे की रिकमेंडेड एज होनी चाहिए छह साल। तो ये हमने annual status of education report के बारे में डिस्कस किया। आमतौर पर देखो इन पॉइंट्स का मेंस में इस्तेमाल ज़्यादा होता है। प्रीलिम में यूपीएससी इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे संभावना बहुत ज़्यादा कम है कि इस रिपोर्ट में क्या कुछ सामने आया है। ये बेशक यूपीएससी पूछ सकती है कि annual status of education report किसके द्वारा रिलीज की जाती है। एनजीओ प्रथम के द्वारा ये रिपोर्ट रिलीज की जाती है। 2005 के बाद से ही हर एक साल स्कूल बेस्ड सर्वे कंडक्ट के, करने के बजाय हाउस होल्ड बेस्ड सर्वे कंडक्ट होता है इस रिपोर्ट को तैयार करने के लिए। चलते हैं आगे।
सो नेक्स्ट आर्टिकल है नेशनल रेबीज कंट्रोल प्रोग्राम के बारे में, यानी एनआरसीपी के बारे में। क्या कंटेक्स्ट है? तो देखिए अभी जो हमारे ministry of minister of state है for health and family welfare, इन्होंने देखिए एंटी रेबीज़ की जो वैक्सीन है इसके प्रोक्योरमेंट के बारे में कुछ कुछ लोकसभा में एक रिप्लाई किया। तो एक बार जल्दी से हम इसके बारे में स्टडी कर लेते हैं कि आखिर ये है क्या। तो जो नेशनल रेबीज़ कंट्रोल प्रोग्राम है इसको समझने से पहले हम लोग थोड़ा रेबीज़ के बारे में बात करते हैं कि आखिर व्हाट इज़ रेबीज़. तो देखिए ये एक वायरल डिजीज़ होता है एंड ये क्या कॉज करता है कि आपके इट कॉजेज फैटल एंसेफेलाइटिस. अब ये क्या होता है, तो इसको अगर सिंपल टर्म्स में बोले तो ये एक टाइप का इस ब्रेन में आपका इन्फ्लेशन या फिर स्पाइन, जो आपकी स्पाइनल कॉर्ड होती है उसमें इन्फ्लेशन इन्फ्लेमेशन कॉज करता है। फिर देखिए जो ये पर्टिकुलर वायरस है, ठीक है, ये कहाँ फाइंड होता है, ये आपके wild and some domestic animals में होता है, स्पेशली जैसे आपके डॉग्स एक्सेट्रा में, ठीक है। आपने अधिकतर सुना होगा ये स्टेटमेंट बहुत बार बोला जाता है कि अगर कुत्ते ने काट लिया है तो रेबीज हो सकता है, तो ये आपने सुना होगा। तो इस ये इसीलिए ये आपका वाइल्ड एंड डोमेस्टिक एनिमल्स में फाइंड आउट किया जाता है। फिर वो उसमें भी कहाँ पे स्पेसिफिकली देयर सलाइवा में। एंड ये देखिए ये लिखा है कि इट स्प्रेड्स थ्रू बाइट, या अगर जैसे कोई कभी बंदर या कोई कुत्ता नाखून मार दे, स्क्रैच या फिर इस टाइप का, तो वो जो ह्यूमन की बॉडी में आ जाता है। तो इसमें देखिए इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि रेबीज वायरस होता है। तो क्वेश्चन ऐसा पूछा जा सकता है कि which of the following is correct regarding rabies, that it is a bacterial disease. तो ऐसा नहीं है, ये आपका वायरल डिजीज है, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। अब देखिए उसके बाद ये जो नेशनल रेबीज कंट्रोल प्रोग्राम है ये क्या है, तो देखिए ये पर्टिकुलर जो प्रोग्राम था ये लॉन्च किया गया था एंड इसका जो मेन पर्पस था कि जो रेबीज़ है उसको कैसे कॉम्बैट किया जा सके। एंड जो एनआरसीपी है इसके अंदर देखिए बहुत सारे मैकेनिज्म्स प्रोवाइड किए जाते हैं, जैसे ट्रेनिंग हो गया, सर्वेलेंस हो गया, लेबोरेटरी को स्ट्रेंथन किया जाता है। तो इस तरीके से रेबीज़ को फाइट करने की कोशिश की जाती है। फिर देखिए जो ये प्रोग्राम था ये आज का नहीं है, ये ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान में इसको अप्रूव किया गया था, तो ये पुराना प्रोग्राम है। फिर देखिए जो पर्टिकुलर एनआरसीपी ये पर्टिकुलर प्रोग्राम है इसके अंदर बोथ ह्यूमन कंपोनेंट भी है और एनिमल हेल्थ कंपोनेंट भी है, जिसमें दोनों पे टारगेट किया जाता है। देखिए ऐसा होता है कि आपने ये भी सुना होगा कि अगर डोमेस्टिक एनिमल्स कोई काट ले, जैसे अगर वो किसी ने उस कुत्ते में प्रॉपर वैक्सीनेशन एक्सेट्रा करा रखा है तो उनके काटने से रेबीज़ नहीं होता। तो जनरली वाइल्ड डॉग्स या जो स्ट्रीट पे घूमते हैं उनसे होता है, तो इसीलिए एनिमल हेल्थ पे भी इसमें बहुत ज़्यादा फोकस किया जाता है। फिर जो ह्यूमन कंपोनेंट है जो पर्टिकुलर इस पर्टिकुलर प्रोग्राम का, ये आपका national centre for disease control द्वारा इसको इंप्लीमेंट किया जा रहा है। It is the nodal agency, ये आप चीज़ ध्यान रखिए। अच्छा, इसमें एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है कि देखिए जो इस एनआरसीपी में फंड्स प्रोवाइड किए जाते हैं वो सिर्फ आपकी ट्रेनिंग, सर्वेलेंस, लेबोरेटरी स्ट्रेंथनिंग इन सब के लिए किए जाते हैं। जो आपका procurement of anti rabies vaccine है, ये आप देखिए procurement of anti rabies vaccine, इसके लिए फंड्स प्रोवाइड नहीं किए जाते, तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। फिर उसके बाद देखिए यही पूरे वर्ल्ड में रेबीज़ एलिमिनेशन ड्राइव चल रही है 2030, तो उसके थ्रू क्या हो रहा है कि इंडिया से बहुत ज़्यादा जो एंटी रेबी एंटी रेबीज़ की वैक्सीन है वो इंपोर्ट की जा रही है वेरियस कंट्रीज़ में, जैसे आपकी म्यांमार, मलेशिया, फिलीपाइंस, यानी एशियान को हम बहुत ज़्यादा इंपोर्ट कर रहे हैं, एक्सपोर्ट कर रहे हैं सॉरी, ये आपकी रेबीज़ एंटी रेबीज़ की वैक्सीन। तो इसको ना आप, आप kind of you can write it in I R, जब आपका आईआर में पूछा जाए कि हम कैसे मदद कर रहे हैं तो यू कैन ऑलवेज राइट कि एक फार्मास्यूटिकल्स की जो अपनी इंडस्ट्री है, ठीक है, वो बहुत अच्छा कर सकती है एंड वो अभी प्रोवाइड भी कर रही है, तो इसको आप एग्जांपल दे सकते हो, तो एक वैल्यू एडिशन हो जाएगा। नेक्स्ट आर्टिकल एम सिरस प्रोग्राम के बारे में, एम सिरस या एम साइरस, इसको ऐसे भी प्रोनाउंस किया जा सकता है। तो देखिए ये पर्टिकुलर जो प्रोग्राम है इसका पहली बात मकसद क्या है, तो इसका ये मकसद है कि इंडिया, पहली बात ये है प्रोग्राम है किसका, तो ये एक टाइप का इंडिया एंड रशिया का क्लोज कोऑपरेटिव प्रोग्राम है। एंड इसमें क्या होगा कि दोनों कंट्रीज मिलके देखिए जो इनोवेशन में जो कॉपरेशन होता है उसको अचीव करने की कोशिश करेगी बिटवीन द स्टूडेंट्स, ठीक है। तो एक टाइप का आप कह सकते हो India plus Russia are cooperating in the field of innovation, ठीक है, ये आप चीज ध्यान रखिएगा। अब देखिए इनोवेशन पे आया है तो दोनों की तरफ से हमें एजेंसी को भी डिस्कस करना ऑब्वियसली बात है जरूरी पड़ जाएगा। तो आप अपनी तरफ से कौन होगा, तो आपने बिल्कुल सही सोचा ए I am, जो आपका अटल इनोवेशन मिशन है, जो इस साल 2019 के प्रीलिम्स में भी आया था। एंड ये किसका कंपोनेंट है, ये नीति आयोग का कंपोनेंट है, नीति आयोग ने इसको लॉन्च किया है। तो अटल इनोवेशन अपनी तरफ से है एंड उनकी तरफ से है Russian Federation Cyrus Educational Foundation Corporation, ये उनकी तरफ से है। एंड सिरस क्या है, तो सिरस आपका है रशिया का ही है, scientific international research in unique terrestrial station, and ये रशिया का है। तो ये दो बेसिकली मिलके आपका एम साइरस प्रोग्राम को चला रहे हैं। फिर देखिए <clears throat> एम के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। देखिए ये तो इंपॉर्टेंट नहीं है बट एम जरूर इंपॉर्टेंट है क्योंकि 2019 में भी पूछा जा चुका है, तो हो सकता है 2020 में मेंस में या किसी तरीके से कुछ पूछे जा सके। तो देखिए ये नीति आयोग का फ्लैगशिप प्रोग्राम है, उनका फ्लैगशिप इनिशिएटिव है, ठीक है। एंड इनका जो मेन मकसद है कि एक culture of innovation and entrepreneurship को प्रमोट किया जाए एंड हमारे देश में इनोवेशंस पे, इनोवेशंस पे ज़्यादा ध्यान दिया जाए, ज़्यादा फोकस किया जाए। फिर देखिए <clears throat> जो अटल इनोवेशन मिशन है इसके बेसिकली दो कोर फंक्शंस है, मतलब दो कोर फंक्शंस है। एक आपका इनोवेशन को प्रमोट करना एंड जो इनोवेटिव आइडियाज जनरेट हुए हैं सेकंड उसकी मदद से एंटरप्रेन्योरशिप को प्रमोट करना, ठीक है। क्योंकि अगर देखिए आपका कोई नया आइडिया आया है तो यू ऑलवेज वांट कि आप उससे थोड़ा पैसा कमाएं, तो उसको कैसे यू कैन से सेल करना या कैसे उसको मॉनिटरी ऐड करना, ये भी इसका मकसद है। And this is called as entrepreneurship, ठीक है। So innovators would be supported and mentored to become successful entrepreneurs at the incubation centres. अच्छा, इंक्यूबेशन सेंटर क्या होता है, कभी-कभी ये भी आ, आप लोग जान सकते हैं। तो देखिए इंक्यूबेशन सेंटर का बेसिक कॉन्सेप्ट आता है हॉस्पिटल से। जब हॉस्पिटल में कोई बेबी बॉर्न होता है तो इमीडिएटली उसको थोड़े टाइम के लिए इंक्यूबेशन सेंटर में रखते हैं। सिमिलरली आपके यही कॉन्सेप्ट बिजनेस में भी अप्लाई होता है। जब नया नया स्टार्टअप होता है तो उसके चांसेस होते हैं कि वो मतलब, अ, फॉल ना हो जाए, ठीक है, बंद ना हो जाए, फेलियर ना हो जाए, तो उसके लिए कुछ बाहर से इंक्यूबेशन सेंटर्स टाइप के होते हैं, जैसे वो उन्हें गाइडेंस प्रोवाइड करते हैं, मॉनिटरी फंड्स देते रहते हैं, ठीक है, अ, कैसे काम करना है वो सब सिखाते रहते हैं, तो उनको बेसिकली सस्टेन कराने की कोशिश की जाती है। तो इसीलिए जो, अ, इंक्यूबेशन सेंटर्स है उस पर भी ध्यान देना चाहिए अगर हमें स्टार्टअप कल्चर को प्रमोट करना है। तो ये हमने देख लिया अटल इनोवेशन मिशन के बारे में। एंड इसमें सिर्फ एक ही चीज इंपॉर्टेंट है, ये है किसका फ्लैगशिप प्रोग्राम, तो ये नीति आयोग का है, ये चीज आप ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट आर्टिकल है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन के बारे में। तो ये बॉडी पे देखिए डायरेक्टली क्वेश्चन आने के चांसेस है कि वो दो तीन स्टेटमेंट पूछ सकता है कि what is correct regarding National Institute of Nutrition. ऐसी बॉडीज यूपीएससी की ऑलमोस्ट फेवरेट होती रहती है। तो देखिए जो ये नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन है, ये क्या है कि ये आपका एक Indian public health research centre है। यहाँ पे देखिए जो आपकी न्यूट्रिशन के रिगार्डिंग रिसर्च वर्क एक्सेट्रा किया जाता है। एंड ये लोकेटेड कहाँ है? तो ये लोकेटेड है हैदराबाद। तो ये ध्यान रखिएगा प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। फिर देखिए ये जो है ये आज का नहीं है, ये बहुत पुराना है, ठीक है। It is one of the oldest research centres जो इंडिया के पास है एंड ये आपका Indian Council of Medical and Research के अंदर आता है। तो ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट है, it is under the Indian Council of Medical and Research. फिर अगर इसकी बात करें तो देखिए ये इतना ज़्यादा पुराना है कि ये इंडिया के इंडिपेंडेंस से पहले की बात है। It was founded by Sir Robert Macpherson, तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा, इन द ईयर 1918, ठीक है। <clears throat> एंड इसको देखिए एक सिंपल स्मॉल सी यूनिट के तरीके से फाउंड किया गया था, एक सिंगल रूम की लैबोरेटरी से स्टार्ट किया गया था एट पैस्च्योर इंस्टीट्यूट कोरिन्यूर तमिलनाडु। देखिए ये सब तो इंपॉर्टेंट नहीं है बट स्टिल हम डिस्कस कर रहे हैं। बट देखिए within short span of time क्या हुआ, दिस यूनिट इट ब्लॉसम्ड, ठीक है, फिर बढ़ते गया बढ़ते गया and later in 1928 it emerge as a full fledged nutrition research laboratory. ये आप ध्यान रखिएगा। एंड इसके जो फर्स्ट डायरेक्टर भी थे वो यही बने, सर रॉबर्ट मैकेरसन। तो बस आप ये चीज़ ध्यान रखिएगा। उसके बाद 1958 में इस इंस्टीट्यूट को हैदराबाद में शिफ्ट किया गया एंड 1969 में इसको रीनेम कर दिया गया National Institute of Nutrition. Next article है माइक्रो डॉट आइडेंटिफायर्स के बारे में। पहली बात देखिए क्वेश्चन यही आता है व्हाट इज माइक्रो डॉट। तो अगर आप माइक्रो डॉट को सिंपली टर्म में देखें तो ये देखिए इस टाइप का एक एक छींटा एक एक डॉट देख रहे हैं, ये आपका एक स्क्रीन पर डॉट है, बट ये आपको सिंपल डॉट दिख रहा होगा, बट ऐसा नहीं है। अगर आप इसको बहुत ज़्यादा जूम करेंगे तो आपको देखिए कुछ इस टाइप का दिखेगा, यानी इसके अंदर कुछ सीक्रेट इन्फॉर्मेशन, कुछ सीक्रेट कोड्स लिखे जा सकते हैं, कुछ आइडेंटिफिकेशन मार्क लगाया जा सकता है एंड इसी चीज़ को कहते हैं माइक्रो डॉट्स। तो देखिए जो माइक्रो डॉट्स क्या है, it is basically text on an text और an image which is substantially reduced in size to prevent detection by unintended recipients. ठीक है, तो ये बेसिकली आप लोग समझ गए होंगे कि इतनी छोटी-छोटी ऐसे आइडेंटिटी लगाना ताकि कोई भी, जैसे आप कह सकते हो चोर एक्सेट्रा है, अगर वो आपका डिवाइस चोरी करके ले जाए तो कल को अगर वो डिवाइस पकड़ा जाए तो उसको ईजिली आइडेंटिफाई किया जा सकता है। तो देखिए अब यही चीज़ का यूज़ कहाँ किया जा रहा है, अब Ministry of Road Transport and Highways द्वारा किया जा रहा है। एंड इन्होंने एक न्यू नोटिफिकेशन निकाला है जो कि आपका सेंट्रल मोटर व्हीकल रूल्स 1918 के अंदर है। एंड इस नोटिफिकेशन में क्या बोला गया है कि अब से जो भी नए आपके मैन्युफैक्चरर्स है, कार मैन्युफैक्चरर्स, जो भी ये लोग हैं ऑटोमोटिव इंडस्ट्री वाले, इनको अब ये माइक्रो डॉट आइडेंटिटीज लगानी होगी कार एक्सेट्रा में, ताकि जो चोरी है एक्सेट्रा इन सबको रोका जा सके।
फिर उसके बाद अगर हम थोड़ी सी और बात करें तो देखिए ये पर्टिकुलर माइक्रो डॉट टेक्नोलॉजी जो है इसको पूरी कार पे वही एक स्प्रे कर दिया जाता है, ऐसे छोटे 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 डॉट लगाए जाते हैं जो आपको पास से नहीं दिखेंगे। आपको बिल्कुल अगर आप लोग क्या बोलते हैं कोई मैग्नीफाइंग ग्लास लेके जाएंगे तो ही आप उसको आसानी से पढ़ सकते हैं। तो इससे क्या हो जाएगा, आइडेंटिटी हमेशा किसी भी जो ऑटोमेटिव कार होगी उसकी बनी रहेगी। तो देखिए ये देखिए ये लिखा हुआ है कि each micro dot carries this identification which is registered, तो and that is not visible to naked eye. तो आप समझ पा रहे हैं, तो ऐसे देखिए चोरी हुई जो गाड़ियां हैं उसको आसानी से पकड़ा जा सकता है। तो देखिए इसमें क्वेश्चन क्या आएगा, क्वेश्चन यूपीएससी में ये पूछा जा सकता है कि what are the advantages of using micro dot identifiers या माइक्रो डॉट्स। तो आप इसे ऐसे कहा जाएगा, नंबर वन आइडेंटिफिकेशन, नंबर टू इस, इस टाइप से, तो identification is possible using micro dots, तो ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट आर्टिकल है आपका एक स्मॉल सा गुड गवर्नेंस इनिशिएटिव यानी centralised file movement and tracking information system के बारे में। अब देखिए ये स्टेट का है, ठीक है, it is introduced recently by state government of Haryana. तो एज सच देखिए यूपीएससी में तो पूछा नहीं जा सकता है, बट हाँ इसको हम मेंस में कभी कोट किया जा सकता है कि यस हरियाणा ने भी एक गुड गवर्नेंस का एग्जाम्पल सेट किया है। तो जल्दी से एक बार देख लेते हैं, प्रीलिम में तो देखिए डेफिनेटली ये नहीं पूछा जाएगा। तो देखिए अभी हरियाणा ने एक ऐसी स्कीम को, अ, डिवाइस किया है एंड इसका देखिए जो मेन मकसद है that is to clear files quickly. तो रेड टेपिज्म को कम करने के लिए ये चीज़, ये जो पर्टिकुलर इनिशिएटिव है उसको लाया गया है। देखिए रेड टेपिज्म क्या होता है, कुछ कुछ लोग समझते हैं। तो देखिए सरकारी जो अगर आप ये फाइल देख रहे हैं तो उसके ऊपर एक रेड टेप सा लग जाता है एंड रेड टेप से क्या हो जाता है एक काइंड ऑफ कि डिले, इट टेल्स कि ये डिले हो रहा है इस फाइल में, ठीक है। तो ये रेड टेप लगा के पैक कर देते हैं, फिर उसको खोलो, फिर उसके बाद उसको चार्ज जांचो, देन आगे काम बढ़ेगा। तो इस तरीके से इस डिले को दूर करने के लिए ये पर्टिकुलर जो आपका इनिशिएटिव है, अ, centralised file movement and tracking information system, ये हरियाणा ने इंट्रोड्यूस किया है। अब देखिए इसके बारे में और अगर हम लोग, अ, थोड़ा सा बात करें कि अगर कोई भी पर्टिकुलर फाइल जो ये आर टी एफ मार्क्ड हो गई है तो it has to be cleared on a higher priority. तो इसको, इससे क्या हो जाएगा कि इससे प्रायोरिटी ऑफ फाइल्स को सेट किया जा सकेगा एंड जल्दी फाइल मूवमेंट हो पाएगा। फिर देखिए एक system generated SMS and email भी ऑटोमेटिकली सेंड हो जाएगा जैसे ही आपका फाइल या तो अपवर्ड या डाउनवर्ड मूव करेगी। तो इस ता-, इस तरीके से आपका, अम, ये ईजिली आप कह सकते हो गुड गवर्नेंस, एक फास्टर गवर्नेंस प्रोवाइड कर पाएगा। फिर देखिए बाकी वही सब बात है कि पर्सनली रिव्यू किया जा सकता है चीफ मिनिस्टर के द्वारा एक्सेट्रा, एंड ये एज सच इंपॉर्टेंट नहीं है। बस आप ये याद रखिएगा कि सी एफ एम एस पोर्टल ये जो लॉन्च किया गया है ये आपका हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा किया गया है एंड क्या मकसद है कि फाइल्स जो है वो क्विकली मूव ऑन कर सके, ठीक है, रेड टेपिज्म कम हो सके एंड इस तरीके से एक गुड गवर्नेंस का एक इनिशिएटिव है।
तो इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.